Dear ICSE and ISE students, 2022 के board examination वाले, CISC की fortnightly meeting देश भर के सभी परमुख ICSE affiliated school के principal के साथ थी, जिसमें कई interesting fact सामने आया है, मैं screen पर note किया हुआ हूँ, आपको point wise बता रहा हूँ, जो की school ने CISC को उल्टे धता बता दिया, मतलब की उल्टे threatening दे दिया है, और कहा है कि 96% हमारे student नहीं चाहते हैं offline mode में examination को देना, अब CISC force कर रही है, तो एक और बात है, इसके साथ जो facts and figures, schoolों के द्वारा CISC को present किये गए हैं, मैं बता रहा हूँ, कहा गया कि 18th October को COVID safety protocol ISE के लिए दिया गया practical examination को लेकर, CISC ने 20th October को semester 1 examination abruptly postpone करता है, फिर 24th को schoolों को कहता है कि वो plan करे re semester 1 examination को लेकर, और फिर ICSE और ISE के semester 1 board examination को offline conduct करने के लिए 29th October को साफ साफ कहा देता है, CISC कई guidelines ICSE and ISE के लिए 30th October को release कर देता है, तो इतने सारे changes October के महिने में, और कई internal circular जो schoolों को जारी किये गए, वे इतनी आसानी से November के महिने में implement नहीं किया जा सकता, सकूलों ने पर्ष रूप से CISC को fortnightly meeting के दोरान जितने भी senior official थे उनको बता दिया है, second point जो सकूलों ने रखा है कि हमारे यहां standard 1 से लेकर 8 तक कि student के लिए school खुले जाने पर भी 10 to 15% attendance है, class 10 और class 12 के जो board student है, उनको pressurize किये जाने पर, 50 से 60% attendance होता है, parents के साथ साथ जितने भी social worker और अन्य प्रेसर ग्रूप हैं, वे school जाकर student को पढ़ने और उस तरह के examination को conduct करने के लिए प्रोचसाहित नहीं करते हैं, इसी बीच में एक और update आई है कि उरिशा में school first of January से खुल रहे हैं, कुलकाता में दो ऐसे petition high court में दायर कर दिये गए हैं, जो कि वहाँ पर school के खुलने के against है, इसके अलावे कई सारे ऐसे petition, यानि कि PIL या जो कह लिजिए, different high court में South India में भी दायर किये जाने कि बाते teacher union के दौरा, या फिर parents और student union के दौरा कही गई और यह CIC को बताई गई है, CICC से यह बोला गया है, कि आप जो offline mode में examination के conduction को लेकर इतने सारे strict, यू कह लिजिए, shocking guidelines और update, चैनिक information दे रहे हैं, इससे student के जो normal study cycle है, वही प्रभावित हो रही है, ICSE class 10th और IAC class 12th के दौरी, ऐसे भी, MCQ examination जो semester 1, ICSE और IAC के हैं, वही घंचकर का इस्तिती डाले हुए है, क्योंकि जितना भी इसके बारे में बताया जाए, student adopt और accept नहीं कर पा रहे हैं, बहुत सारे student की mental condition troublesome है, इन examination को लेकर, क्योंकि mostly यह पढ़ाई, online mode में हुई है, और अब offline mode में यह examination, MCQ semester 1 conduct किये जा रहे हैं, ICSE and IAC 2022 के board student के लिए, 2021 November और December में proposed हैं, यह examination, तो इस पर CISC को गंभीरता से कई point को विचार करने के बाद, decision लेने आए, और जो कुछ वे decision होंगे, A.E.School ने कहा है कि हम accept ditto करेंगे, तो इस भी सेपर मैं part wise सारे details को बताता रहूंगा, एक खमसा बंता आए, इस वीडियो को अपने दोस्तों के बीच में share करने और channel को subscribe करके रखें,